नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आज के एक नई वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं Photoshop में प्रीसेट को समझेंगे कि कैसे काम करता है और किस फोटो में कैसे कैसे काम करेगा। यहाँ से मैंने दो फोटो लिया है, इस फोटो में यूज करके देखता हूँ मैं प्रीसेट कैसे चलाना है उसको समझेंगे। इधर आना है कैमरा राव, और यहाँ से ध्यान से देखेंगे तो प्रीसेट का एक बटन नजर आ रहा होगा आपको, ये देखेंगे, ठीक है। इधर पे क्लिक करना है और यहाँ पे लाइन से प्रीसेट लगे हुए देखेंगे। अगर ज़्यादा चाहिए आपको कलर वगैरह, ये है, फिर ये है, मैट फिनिश के लिए ये है, और ये भी है एक, और ये है, और इधर पे मुझे ज़्यादा बेटर ये और ये लगता है, ये दोनों मुझे ज़्यादा बेटर लगते हैं। बहरहाल ये इसमें काफ़ी परफेक्ट आ गया है और इसको ओके क्लिक करेंगे। और अब अगर आप देखेंगे ध्यान से तो पहले और अब में आप अंतर देख पाएंगे, पहले फ़ोटो कैसी थी और एक वन क्लिक प्रीसेट चलाने के बाद ये आ, कैसी चेंजेस हो चुके हैं। अब इस फोटो को बनाने का वजह क्या है और समझने की वजह क्या है। जो लोग स्टाइलिश फ़ोटो Instagram, Facebook और other other social media platform पर डालते हैं या फिर जो एडिटिंग करवाते हैं, कुछ लोग ऐसे आ जाते हैं, तो उनके लिए प्रीसेट बहुत ज़्यादा काम करते हैं और अच्छे से इन चीज़ों का उपयोग वेडिंग फोटोग्राफी में किया जा सकता है, स्टूडियो में भी, ऐसा कुछ वो नहीं है। तो इस टाइप के प्रीसेट बनाया जाता है। दूसरे इसमें देख लेते हैं इस फोटो में, अब हमने इस फोटो में समझ लिए, अब उसी प्रीसेट को इसमें समझने की कोशिश करते हैं। वापस आना, अगर आप बनाना चाहते हो प्रीसेट तो यहाँ सब ऐसे चेंज कर करके अगर आप चाहें तो बना सकते हैं, ऐसा कुछ भी वो नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर आके अगर आप यहाँ से सेव करेंगे तो सेव हो जाएगा, ठीक है। जैसे यहाँ पर मैं सेव करना चाहूँ तो कर सकता हूँ न्यू प्रीसेट के नाम से, ठीक है, लेकिन मुझे सेव नहीं करना है, ठीक है। अभी मैं यहाँ पर चलाना चाहता हूँ, कौन सा इसमें ठीक लगेगा उस हिसाब से। ये ठीक नहीं, ये भी ठीक नहीं है, ये इसमें परफेक्ट है। अब मैंने देखा कि उसमें ये परफेक्ट था, इसमें ये परफेक्ट है। अब इसको ओके क्लिक करता हूँ और अब इसके मैकेनिज्म को समझते हैं हम। देखेंगे पहले फोटो कैसी थी और अब कैसी, पहले और अब, पहले और अब। विद इन वन टू क्लिक में काम हो जाता है, कितने बेहतर तरीके से फोटो का पूरा लुक चेंज हो जाता है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से फोटो दिखाई देती है और यूज़ कर सकते हैं हम लोग उसको। तो उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने इस प्रीसेट वाले मेथड को सीखा, समझा होगा और इसमें बहुत सारे चेंजेस किए जा सकते हैं। अगर इसके ऊपर ही बात करूं तो यहाँ पर अगर मैं चाहूँ तो और भी बहुत सारे चेंजेस कर सकता हूँ, थोड़ा और रियलिस्टिक और बेटर बनाने के लिए। लेकिन अगर आप चाहें तो नॉर्मल प्रीसेट को भी वैसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे देखेंगे ये ऐसा थोड़ा सा और इसमें चेंजेस किया जा सकता था, तो उस हिसाब से कुछ चीज़ें रहती है। बहरहाल उम्मीद है कि आप सभी लोगों को ये सब चीज़ें पसंद आई होगी, और पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। ये प्रीसेट मेरे पास में रखे हुए हैं, मैं समय आने पर इसको आप सभी लोगों के साथ साझा करूंगा। बाकी मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अगर आप बनाना चाहते हैं तो बता दिया मैंने कैसे बनाया जाता है, और किस टॉपिक पर आप लोग वीडियोस चाहते हैं वो comment में बताएं, और थोड़ा सपोर्ट करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें ताकि मुझे आगे अच्छा कंटेंट बनाने में सुविधा हो। तो बाकी मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Bye bye.